Hello everyone, welcome to Learner Bee. I am Shivani Chauhan. इस वीडियो में हम देखेंगे क्लास टेंथ हिंदी की बुक का चैप्टर संचयन का Sapno k se Din के Question-Answers। ये चैप्टर लिखा है गुरदयाल सिंह ने। पहला क्वेश्चन है, कोई भी भाषा आपसी व्यवहार में बाधा नहीं बनती, पाठ के किस अंश से यह सिद्ध होता है? तो बचपन में लेखक के आधे से ज़्यादा साथी राजस्थान या हरियाणा से थे, जिनके साथ वे खेलते थे। सबकी बोलियां अलग-अलग थीं, वे एक दूसरे की बोलियां कम ही समझ पाते, परंतु खेलते समय यह ज़रा भी महसूस नहीं होती। सबकी भाषा सब समझ लेते थे, उनके व्यवहार में इससे कोई अंतर ना आता था। पाठ के इस अंश द्वारा पता चलता है कि कोई भी भाषा आपसी व्यवहार में बाधा नहीं होती। मतलब भाषा कुछ भी हो, हम खेल रहे हैं, हम खुश हैं, तो हम एक दूसरे की बात को समझ ही जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पीटी साहब की शाबाश फौज के तमगों सी क्यों लगती थी? तो आंसर है, पीटी साहब प्रीतम चंद बहुत सख्त अध्यापक थे। यदि कोई कतार से इधर उधर हिला या दूसरी पिंडली खुजलाने लगता, इस पर वे उस लड़के की ओर बाघ की तरह झपट पड़ते। परंतु जब कोई जब बच्चे कोई भी गलती ना करते तो पीटी साहब उन्हें शाबाश कहते। बच्चे शाबाश सुनकर खुश हो जाते और उन्हें ऐसा लगता जैसे फौज में सिपाही को तमगे दिए जाते हैं, वैसा ही तमगा उन्हें भी मिल गया है, यानी कि मेडल्स। तमगा होता है मेडल। तो जो पीटी साहब हैं वो काफ़ी स्ट्रिक्ट थे, बट जब वो कोई बच्चे भी अच्छा काम करते थे तो बच्चों को वो शाबाश भी बोलते थे, तो बच्चों को बड़ी खुशी होती थी कि भाई इतने स्ट्रिक्ट टीचर हैं और हमें उनसे शाबाशी मिली है। नेक्स्ट क्वेश्चन, नई श्रेणी में जाने और नई कॉपियां और पुरानी किताबों से आती विशेष गंध से लेखक का बालमन क्यों उदास हो उठता था? तो इसका आंसर है, नई श्रेणी में जाने पर लेखक को हेडमास्टर जी एक अमीर घर के बच्चे की पुरानी पुस्तकें लाकर देते थे, परंतु इन नई कॉपियों और पुरानी किताबों से आती विशेष गंध से लेखक का बालमन उदास कर जाती थी, क्योंकि नई श्रेणी का मतलब और कठिन पढ़ाई और नए मास्टरों से पिटाई का भय होता था। पुराने मास्टरों की भी अपेक्षाएं बढ़ जाती थी। उन्हें लगता था कि नई श्रेणी में आने से बच्चे तेज़ हो गए हैं और अपेक्षाओं की प्रति ना होने पर वे चमड़ी उधेड़ने में देर ना लगाते। तो भाई बड़ी क्लासेस आती, बड़ी ज़्यादा डिफ़िकल्ट पढ़ाई और टीचर की और ज़्यादा पिटाई, इस वजह से जो है राइटर को मज़ा नहीं आता था ज़्यादा नेक्स्ट क्लास में जाने में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्काउट परेड करते समय लेखक अपने को महत्वपूर्ण आदमी, फौजी जवान क्यों समझने लगा था? तो इसका आंसर है, स्काउट परेड में लेखक साफ सुथरे धोबी के धुले कपड़े, पॉलिश किए हुए बूट, जुराबों को पहनकर जब लेखक ठक ठक करके चलता था तो वह अपने आप को फौजी से कम नहीं समझता था। अकड़ कर चलता तो अपने अंदर एक फौजी जैसी आन बान शान महसूस वो करता था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हेडमास्टर शर्मा जी ने पीटी साहब को क्यों मुअत्तल कर दिया?
इसका आंसर है, एक दिन मास्टर प्रीतम चंद ने बच कक्षा में बच्चों को फारसी के शब्द रूप याद करने के लिए दिए, परंतु बच्चों से यह बच्चों से यह शब्द रूप याद नहीं हो सके। इस पर मास्टर जी ने उन्हें मुर्गा बना दिया। बच्चे इसे सहन नहीं कर पाए, कुछ ही देर में लुढ़कने लगे। उसी समय नम्र हृदय हेड मास्टर जी वहाँ से निकले और बच्चों की हालत देखकर सहन नहीं कर पाए और पीटी मास्टर को मुअत्तल कर दिया। तो मतलब मुअत्तल कर दिया था, निकाल दिया कि मतलब क्या आप बच्चों को इतना ज़्यादा टफ पनिशमेंट क्यों दे रहे हैं। लेखक के अनुसार उन्हें स्कूल खुशी से भागे जाने की जगह ना लगने पर भी कब और क्यों उन्हें स्कूल जाना अच्छा लगता था। लेखक को मतलब स्कूल जाना इतना भी पसंद नहीं था, बट कभी कभी पसंद आता था तो कब आता था। तो लेखक के अनुसार उन्हें स्कूल जाना बिल्कुल अच्छा नहीं लगता था, परंतु जब स्कूल में रंग बिरंगे झंडे लेकर गले में रुमाल बांधकर मास्टर प्रीतम चंद परेड करवाते थे तो लेखक को बहुत अच्छा लगता था। सब बच्चे ठक ठक करते राइट टर्न लेफ्ट टर्न या अबाउट टर्न करते और मास्टर जी उन्हें शाबाश कहते तो लेखक को पूरे साल में मिले गुड्डों से भी ज़्यादा अच्छा लगता था। इसी कारण लेखक को स्कूल जाना अच्छा लगने लगा। तो स्काउट में जब गए थे और पीटी वगैरह करते थे तब लेखक को अच्छा लगने लगा था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आ, लेखक अपने छात्र जीवन में स्कूल से छुट्टियों में मिले काम को पूरा करने के लिए क्या-क्या योजनाएं बनाया करता था और उसे पूरा ना कर पाने की स्थिति में किसकी भांति बहादुर बनने की कल्पना किया करता था। तो मतलब वही ना, हॉलीडे होमवर्क मिलता है, पर सोचते हैं इतनी जल्दी कर लेंगे बट नहीं कर पाते, फिर अब कैसे बचें उससे, तो क्या होता है। तो लेखक के स्कूल की छुट्टियाँ होती, उसमें जो काम करने के लिए मिलता उसे पूरा करने के लिए लेखक समय सारणी बनाता, टाइम टेबल बनाते थे लेखक, कौन सा काम कितना काम एक दिन में पूरा करना है। लेकिन खेल कूद में लेखक का समय बीत जाता और काम ना हो पाता। धीरे धीरे समय बीतने लगता तो लेखक ओमा नामक ठिगने और बलिष्ठ लड़के जैसा बहादुर बनना चाहता था जो उद्दंड था और काम करने की बजाय पिटना सस्ता सौदा समझता था। तो फिर सोचता कि भाई काम नहीं करेंगे तो क्या होगा, टीचर पीटेंगे ही, तो इससे बढ़िया मस्त एकदम पिट लेंगे, काम नहीं करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पाठ में वर्णित घटनाओं के आधार पर पीटी सर की चारित्रिक विशेषताओं पर प्रकाश डालिए। तो पीटी पीटी सर शरीर से दुबले पतले ठिगने कद के थे, उनकी आंखें भूरी और तेज थीं। वे खाकी वर्दी और लंबे जूते पहनते थे। वे बहुत अनुशासन प्रिय थे। बच्चे उनका कहना नहीं मानते तो वे दंड देते। वे कठोर स्वभाव के थे। उनके मन में दया भावना था। बाल खींचना, ठुड़के मारना, खाल खींचना उनकी आदत थी। इनके साथ वे स्वाभिमानी भी थे। नौकरी से निकाले जाने पर वे हेडमास्टर जी के सामने गिड़गिड़ाए नहीं, बल्कि चुपचाप चले गए। तो मतलब उनका करेक्टर स्केच बताया गया है कि आ, कम हाइट थी, भूरी आंखें थी और अनुशासन प्रिय थे, कौन से कपड़े पहनते थे, और जब हेडमास्टर जी ने उनको नौकरी से निकाला तो चुपचाप चले गए, नौकरी के लिए गिड़गिड़ाए नहीं वो किसी के सामने।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, विद्यार्थियों को अनुशासन में रखने के लिए पाठ में अपनाई गई युक्तियों और वर्तमान में स्वीकृत मान, मान्यताओं के संबंध में अपने विचार प्रकट कीजिए। पहले ज़माने में किस तरीके से बच्चों को डिसिप्लिन में रखा जाता था और अब क्या क्या चेंजेस आए हैं वो बताना है। तो पाठ में अनुशासन रखने के लिए कठोर दंड, मारपीट जैसी युक्तियाँ अपनाई गईं, परंतु वर्तमान में यह निंदनीय माना गया है। आजकल अध्यापकों को प्रशिक्षण दिया जाता है कि वे बच्चों की भावनाओं को समझें और उनके कामों के कारण को समझें और उनकी गलती का एहसास कराएँ तथा उनके साथ मित्रता व ममता का व्यवहार रखें। इससे बच्चे स्कूल जाने से डरेंगे नहीं, बल्कि खुशी खुशी आएँगे। तो पहले ज़माने में बच्चों को पीटा जाता था बहुत ज़्यादा, अब ये सब नहीं होता है, प्यार से समझाया जाता है बच्चों को। नेक्स्ट है, प्रिय अभिभावक बच्चों को खेलकूद में ज़्यादा रुचि लेने पर रोकते हैं और समय बर्बाद ना करने की नसीहत देते हैं। बताइए खेल आपके लिए क्यों ज़रूरी है? मतलब प्राय, प्रिय नहीं, सॉरी प्राय मतलब जनरली क्या होता है, पेरेंट्स बच्चों को कि भाई ज़्यादा खेलो कूदो मत और पढ़ाई पे ध्यान दो, ये सब कहते हैं, बट खेलना कूदना क्यों ज़रूरी है बताना है। खेल मनोरंजन के साथ साथ स्वास्थ्य स्वास्थ्य के लिए भी लाभप्रद है। इससे शरीर स्वस्थ रहता है, बच्चे अनुशासित रहते हैं तथा प्रेम और सहयोग की भावना बढ़ती है। साथ ही साथ प्रतिस्पर्धा के गुण भी समझ में आते हैं। समूह में खेलने से सामाजिक भावना आती है, तो मतलब सोशलिज्म, सोशलाइज सॉरी सोशलाइजेशन बढ़ता है, दोस्त बनते हैं और हमारी हेल्थ भी अच्छी होती है खेलने से। आप कौन से ऐसे नियम कायदों को अपनाएँगे जिससे अभिभावकों को आपके खेल पर आपत्ति ना हो? मतलब आप किस तरीके से रूल्स रेगुलेशंस बनाएँगे कि पेरेंट्स को, अभिभावक होते हैं पेरेंट्स वगैरह को जो है खेलने से प्रॉब्लम ना हो। तो खेल शरीर के लिए ज़रूरी है, परंतु उतने ही ज़रूरी अन्य कार्य भी हैं जैसे पढ़ाई आदि। यदि खेल स्वस्थ के स्वास्थ्य के लिए है तो पढ़ाई जैसे कार्य भविष्य को सुधारने के लिए आवश्यक है। हमें अपना कार्य समय पर करते रहना चाहिए। ज्ञानवर्धक विषयों पर भी उतना ही ध्यान देंगे और समय देंगे तो अभिभावकों को खेलने पर कोई आपत्ति नहीं होगी। तो अच्छे से अगर पढ़ाई कर लेंगे तो फिर खेलने से भी किसी को प्रॉब्लम नहीं होती है। तो ये थे कुछ Question-Answers। होपफुली आपको वीडियो पसंद आया होगा। अच्छा लगा है तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब और शेयर करें। Thank you.